पचास हजार से ज्यादा players Lasker Trap में फंस चुके हैं। ये शुरुआत है एल्बिन काउंटर गैम्बिट की। E three, white knight F three भी खेल सकता था। Bishop B four check, bishop D two, D into E three, black अपना बिशप सेक्रीफाइस दे रहा है, बिशप इंटू बी फोर, और अब व्हाइट पूरी तरह से ब्लैक के chess ट्रैप में फंस चुका है। E into F two check, white खेलेगा किंग ई टू। अगर white king into F two खेलता है तो ब्लैक गेम को जीत सकता है by playing queen into D one. तो इसीलिए यहाँ पर white king to E two खेलता है। यहाँ पे आपको F into G one knight बना के चेक देना है, क्योंकि अगर आपने क्वीन बनाई तो व्हाइट गेम को इक्वलाइज करेगा by playing queen into D eight check. तो इसीलिए आपको F into G one knight check देना है। रुक इंटू जी वन, यहाँ पे ब्लैक विनिंग पोजीशन में आ सकता है by playing bishop G four check, skewer, king F two, bishop into D one. पैंतीस हजार से भी ज्यादा players queen's gambit declined के एलिफेंट ट्रैप में फंस चुके हैं। Knight F six, bishop G five, knight B D seven, C into D five, E into D five. यहाँ पे व्हाइट को ई थ्री या नाइट एफ थ्री खेलना चाहिए, लेकिन जैसे आप देख सकते हैं कि एफ सिक्स का नाइट रिलेटिव पिन में है और नाइट इंटू डी फाइव खेलकर अगर व्हाइट एक्स्ट्रा पॉन विन करने की कोशिश करता है तो वो पूरी तरह से ब्लैक के chess ट्रैप में फंस चुका है। और यहाँ पर ब्लैक अपनी क्वीन सेक्रीफाइस देता है by playing knight into D five, bishop into D eight, bishop B four check. यहाँ पे व्हाइट को अपनी क्वीन देनी पड़ती है और अब ब्लैक पीस विन करता है by playing king into D eight. चालीस हजार से ज्यादा players इस chess ट्रैप में फंस चुके हैं। डी थ्री, और ये शुरुआत है king's pawn opening की। अगर ब्लैक नाइट जी सेवन खेलता है तो व्हाइट खेलेगा knight G five, white knight takes F seven fork का थ्रेट दे रहा है। इससे बचने के लिए अगर ब्लैक शॉर्ट कैसल करता है तो वो पूरी तरह से व्हाइट के chess ट्रैप में फंस चुका है। Queen H five, white queen takes H seven checkmate का थ्रेट दे रहा है तो ब्लैक खेलेगा H six, knight into F seven, queen E eight, और अब व्हाइट के पास एक जबरदस्त मूव है, knight into H six double check, king H eight, knight F seven double check, king G eight, queen H eight, checkmate. बारह हजार से ज्यादा players इस chess ट्रिक में फंस चुके हैं। ये sicilian defense का एलेपिन वेरिएशन है। D four, knight F six, D into C five, और यहाँ पे ब्लैक ट्रैप में फंसता है अगर वो खेलेगा नाइट इंटू ई फोर, और यहाँ पे व्हाइट का विनिंग फिफ्थ मूव है queen A four check double attack, knight C six, queen into E four. ढाई लाख से ज्यादा players इस chess ट्रैप में फंस चुके हैं। ये शुरुआत है tennison gambit की। Knight G five, knight F six, D three, E into D three, bishop into D three. यहाँ पे नाइट सी सिक्स खेलना चाहिए, लेकिन अगर ब्लैक एच सिक्स खेलता है तो वो पूरी तरह से व्हाइट के chess ट्रैप में फंस चुका है। यहाँ पे व्हाइट अपना नाइट सेक्रीफाइस देता है by playing knight into F seven, king into F seven. अब यहाँ पे ब्लैक की क्वीन को विन करने के लिए व्हाइट अपना बिशप सेक्रीफाइस देता है by playing bishop G six check, king into G six, queen into D eight. उनचास हजार नौ सौ से ज्यादा players इस chess ट्रैप में फंस चुके हैं। और ये शुरुआत है ruy lopez की। Bishop into C six, D into C six, short castle, knight F six, वैसे यहाँ पे ब्लैक बिशप जी फोर या एफ सिक्स खेल सकता था। Knight into E five, knight into E four. अब ब्लैक पूरी तरह से व्हाइट के chess ट्रैप में फंस चुका है। Rook E one, black queen D four खेलेगा। अगर ब्लैक अपने नाइट को बचाता है बाय प्लेइंग नाइट एफ सिक्स तो व्हाइट ब्लैक की क्वीन विन कर सकता है by playing knight into C six discovered check. और अगर ब्लैक क्वीन डी फोर खेलता है तो व्हाइट खेलेगा पॉन डी थ्री। वैसे व्हाइट नाइट एफ थ्री भी खेल सकता था। Queen into F two check, king H one, knight F six और यहाँ पे व्हाइट ब्लैक की क्वीन विन कर सकता है by playing knight G four discovered check. इस chess ट्रिक का इस्तेमाल कर मात्र नौ मूव में आप विनिंग पोजीशन में आ सकते हैं। ये शुरुआत है english opening के। बिशप जी फाइव, डी फोर। अगर व्हाइट नाइट ई फोर खेलता है तो वो पूरी तरह से ब्लैक के chess ट्रैप में फंस चुका है। ब्लैक अपनी क्वीन सेक्रीफाइस देता है। Bishop B four check, white को अपनी क्वीन देनी ही पड़ती है। Bishop into D two check, king D one, knight into F two check fork और यहाँ पर ब्लैक क्लियरली विनिंग पोजीशन में after knight into H one. इस chess ट्रिक में 1.38 लाख से भी ज्यादा players फंस चुके हैं और ये शुरुआत है Englund Gambit की। बिशप एफ फोर उस पॉन को डिफेंड करने के लिए, queen B four check, bishop D two, queen into B two, black की क्वीन व्हाइट के रुक पर अटैक कर रही है। बिशप सी थ्री उसे डिफेंड करने के लिए, बिशप बी फोर खेल के ब्लैक व्हाइट के बिशप को एब्सोल्यूट पिन में कर देता है। अगर व्हाइट अपने बिशप को डिफेंड करने के लिए क्वीन डी टू खेलता है तो वो पूरी तरह से ब्लैक के chess ट्रैप में फंस चुका है। ब्लैक खेलेगा bishop into C three, queen into C three, queen C one, checkmate. इस chess ट्रिक का इस्तेमाल कर मात्र पांच मूव में आप अपोनेंट को चेकमेट कर सकते हैं। ये शुरुआत है sicilian defense की। Bishop C four, bishop G four, यहाँ पे व्हाइट अपनी क्वीन सेक्रीफाइस देता है और अगर ब्लैक वो एक्सेप्ट करता है तो व्हाइट खेलेगा bishop into F seven checkmate. पांच हजार से ज्यादा players इस chess ट्रैप में फंस चुके हैं और ये शुरुआत है caro kann defense की। Knight C three, D into E four, knight into E four, knight D seven, queen E two. यहाँ पे ब्लैक को ई सिक्स या नाइट डी एफ सिक्स खेलना चाहिए। अगर ब्लैक नाइट जी एफ सिक्स खेलता है तो वो पूरी तरह से व्हाइट के chess ट्रैप में फंस चुका है। व्हाइट खेलेगा नाइट डी सिक्स चेकमेट। दोस्तों अगर आपको एक जबरदस्त chess ट्रैप सीखना है तो ये वीडियो जरूर देखें और अगर आपको दूसरे मजेदार chess opening tricks सीखने हैं तो आप हमारे chess opening tricks and traps का प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं।